क्या नम है बाबू तुम्हारा गुडिया अच्छ तुम्हारे गुडिया तुम्हारे पापा का नम क्या था beth aunties अज्आ आपके पापा को कोन मार दिया मेरी मामी ने दो की तीन आम दिके बुला के लाई 2 अर मंडला प्रपने हम उसने बहुत दार्ड पीयां इस बें नहीं बहुत धर है। उख लेफिडार रण तुलौर की 000 आए इसमेह मरवाद फॉत्जी जड़क अरे गुटी जो घरे आता था उसके माई के साथ कुछ गलत सम्बंद भी था है उसका गलत करने के लिए यहां पहता था बहुत हो सारा लोग आता था बहुत संतर चाहती है बव है के सरकार से कहना चाहते हूं कि इसको बीछ सल के साजा मिली हुई है बीच साल में बचे की चाहे मर आपने अक्सर प्यार मोहबत में लड़का और लड़की को मरते देखा होगा ऐसा यह सुना जाता है कि परिवार वाले मिलकर के लड़की की हत्या कर देते हैं तो कभी लड़का को पकड़ करके उसकी रिक्सा चालक का सामने बगल में घर है और रिक्सा चलाने वाले व्यक्ति को एक मुस्लिम लड़की से 20 साल पहले प्यार हो जाता है और प्यार के बाद दोनों अपने राजी कुछी से उसे साधी में तब्दिल कर देते हैं लेकिन परिवार के लोग इस रिष्टा से खूस न कर्मली होएं और इसके पीछे कहानी इसके मा के कुकर्मों की बात है इसकी मा अपने प्रेमी संग मिल करके अपने पति कोमलारा क्या हुआ था क्या नमीैं नंदी के बूला कर लाई मर वार अजु जो आदमी सबाया था ता उसका नम कीया है नाम नहीं पता है लेकिन तुम्हारे मुप बांबान करा यह त indifferent ुम्हारे मुपको बुलाई पहले बहुत लोग आता था रांग विलांग साट कर ने पापा करने जै ले जाते पापा को धी पी टे पपा का सुत आते आउजी रात को पापा कि जब मुआने पहुआ नु तै यदी पापा के दारू पी या के माई vas पापा के लिए दारोपी या कर पापा के ये नासा में खूबी करके आया पापा सुत गरला हन घर में अंगर में से देखिति तीन की दूलोग के बोलवा के माय ने मर्वा दिया था ऑज जब हमने सब घर ना बनाने ये था तो येति माई जब घर बनाने वाला घार आमी था तुम्हेरे पापा को साड़ू कहता था अच्छा ओक निए का बोला कि अमर बाते आलिके अमरे अच्छा ओस अधमी जो घरे आता था उसाब के इसाथ कुछ गलत संपंद भी था गलत करने के लिए वहां पे आता था? और बहुत तो सरण लोग आता था? बहुत सरा。 बहुत जद्धा मोख रहा था, पोस्ट मासर भी आता याथा और जद्धा मोख रहा था। पापा तो हम प्स Exact 7 करो देलो वहीं लोगाजा मुझे पापा। यह दिन लोगे और दू दिन नहीं लोगे इस अब कांड जो है इसा तोरा माई एक चलते भाईलवा तोरा माई के चल लगा इसा भी पहले से खराब रहा लखा बाहर बाहर के बहुत सरा लोग घर में आवे गलत काम को रहा ती रहे अब जरह बताई है अब इस बचवा सब का होगा तो जीवन कोई से चलेगा एक यह बहाण है जो बड़ी बहाण है जो अपने बाब का किरिया ली हुई है एक एग और लड़की जो बंगल में आपे शोई हुए और यह कुशा चोटा भाई यह तुल आ अ पलोग तीन बहान है और मैं तरुन पाईन को भाई थाजाद हाद आधा गाल्ट गुलत काम के लिए घर में आता था और पापा को सादु काता था नहीं पहुत आर प्यांड प्या के आया पापा कर नोट किया रात कि आया उसमें आरावाद को जानिये अगोर पकर के चर से खोड़नी बांद रहे अब जारा बताईए कि बच्चा सब जिस कहानी को ब्यां कर रहे हैं से सुन करके साथ आप भी बहुत हरान परिसान हो जाएगा लेकिन दिल थामके सुनियेगा आपको एक बार फिर से बता दे कि इस वक्त हम लोग पूर्वी चंपारण जीले में चैलाहा गाव है चैलाहा में हम लोग है बंजरी अथाना अंतर गटाता और इस घर की एक बुजूर को चाची भी है इंसे भी आम जानते हैं अच्छा चाची उरात के कहा का भाईल रहे हैं अच्छा आप यहां रिस्तेद कम लेशार चालाते तो मुस्मीम आलकी से प्यार्य और लूग यहीं के लिए उसको प्यार देखते हैं आ कि हौशा हो गया। भाष्स के द हो गया है भी सैखे हैं पिच में चैन्य में किसी गहर में और जया तो पयार रहा का कि? अभी कहानिया रिष्टेदार लोग भी घटना को बता रहा है और सामने ही उनका घर जिस घर को देख पार है और इस घर को देख करके अपन्दाजा लगा सकते हैं कि इन लोगों की कोई हैसियत और कोई आउकाद नहीं है यह सब गरीब तपका के लोगा जो मजदूरी करके ज बच्चा सब को भी पता भी नहीं है कि अब हम लोगों को क्या करना है लेकिन एक बर द्रिश से देख लिए कि कुकरमी मा की बजा से यह बच्ची जो है अप इस वक्त जिस समय पढ़ाई लिगाई करना चाहिए था इस वक्त अपने बाप का पुरी कारी कांटी लेकर और क् मा की बात रहते हैं इनके माई अभी जेल चली गई है अच्छा सरकार से क्या करना चाहती है अब तो नहीं का माई की जवरत नहीं खें आप अपको नहीं चाहती है अच्छा पापा से प्यार था जाता की माई से ज़्यादा प्यार था प्यार था पापा से ज़्यादा प्यार था कि माई पहले से खराब रहा ली और बच्वा सब के चेहरा पे साफ तर पर आप देख पा रहांगे खौप जलक रहा इन लोग का कहना है कि सरकार मेरी मा को कम से कम 20 साल के साजा दे हो सके तो 20 साल में उमर जाए उसकी जवरत हमारे जिंदग और बाकी बच्चा सब का क्या इस्तित्य उसको तो आपने देख लिया बाकी जाते जाते यहां के अस्तानिय परतनिद्यों से गुमार करता हूं मुत्यारी के डीम साब से मांग करता हूं कि आप कम से कम इन बच्चों के भरन प्रसंद के लिए कुछ उचीत व्यवस्ता कर बच्चों के बच्चों का बबी से और बाकी समाज में इस परकार की घटना नहीं हो इसके लिए समाज को लोगों को भी जगना पड़ेगा जाहिंद